हम अपने चारों ओर बहुत सारे ऐसे पदार्थों को देखते हैं जिनमें कई छोटे-छोटे कण भी होते हैं। तो इसी क्रम में हम आगे का जो अध्याय पढ़ेंगे जिसका नाम है परमाणु संरचना, ATOMIC STRUCTURE। इस अध्याय में हम कई चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में परमाणु क्या है, परमाणु के अंदर संरचना में कौन-कौन से दूसरे कण होते हैं, कैसे ये प्रकृति में स्थायी रूप से पाया जा रहा है, कैसे यह किसी भी पदार्थ का एक सबसे सूक्ष्मतम कण बना और इसके इतिहास के बारे में जानेंगे, अलग-अलग तत्वों के इलेक्ट्रॉन के बारे में समझेंगे और कैसे किसी परमाणु का जो परमाणु भार या परमाणु संख्या होती है इसे हम समझने का प्रयास करेंगे। हम सभी अपने चारों ओर कई तरह की वस्तुएँ देखते हैं जो रंग, रूप, आकार, बनावट सभी में भिन्न होती हैं। जैसे हम अपने आसपास टेबल, कुर्सी, पेड़ पौधे, फूल, दरवाजे, खिड़कियाँ, पुस्तक, गमले, पेंसिल, रबड़ ऐसी कई वस्तुएँ देखते हैं जिनका आकार, आकृति, बनावट, रंग सब कुछ एक दूसरे से अलग-अलग है। तभी हम ये भिन्नता कर पाते हैं कि एक वस्तु दूसरे से अलग क्यों है, चाहे वो रूप रंग में हो, चाहे आकार में, आकृति में, किसी भी आधार पर हम उसको भिन्नता दे सकते हैं, यानी हम उसको वर्गीकृत कर सकते हैं। तो वास्तव में ये जितने भी पदार्थ होते हैं ये कणों से बने होते हैं। ये जो कण होते हैं ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं। ये सभी जो वस्तुएँ होती हैं इनमें जो भी पदार्थ होते हैं ये सभी पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं। इन कणों का जो गुण होता है वो एक वस्तु का अलग होगा, दूसरे वस्तु का अलग होगा, लेकिन निश्चित रूप से प्रत्येक जो पदार्थ होता है उसमें छोटे-छोटे कण होते ही हैं। यदि हम एक क्रियाकलाप के रूप में इसे देखें तो जैसे अगर हम एक बीकर लेते हैं या एक ग्लास लेते हैं, उसमें पानी लेकर हम एक या दो बूंद उसमें डेटॉल की डाल देते हैं। तो जब हम एक या दो बूंद डेटॉल की डालते हैं तो हम ये देखते हैं कि ये जो पूरा जल है वह डेटॉल की गंध देता है। यदि हम उसको और ज़्यादा पानी मिलाते जाते हैं, यानी उसको और पतला भी करते जाएँगे, तो भी उस पानी में निश्चित रूप से ही डेटॉल की गंध आती रहेगी। इसका अर्थ ये है कि यदि हम पानी को तनु भी करते जा रहे हैं फिर भी डेटॉल के जो गुण हैं उस पानी के अंदर आ गए हैं। इस तरह के एक और क्रियाकलाप को हम करके भी देखेंगे। जैसे
आइए इसे समझने के लिए एक क्रियाकलाप करते हैं। इस क्रियाकलाप के लिए हमें जिन सामग्रियों की आवश्यकता होगी वह हैं कम से कम चार से पाँच बीकर, एक खाली सिरिंज, ग्लास रॉड और पोटेशियम परमैंगनेट। हमने यहाँ पर पाँच बीकर लिए हुए हैं। प्रथम बीकर में 100 ml पानी है और बाकी प्रत्येक बीकर में हमने 90 ml पानी लिया हुआ है। सबसे पहले हमें पोटेशियम परमैंगनेट के दो से तीन क्रिस्टल, बच्चों बहुत ही थोड़ी मात्रा में हमें इसे लेना है और इसे हम प्रथम बीकर जिसमें हमने 100 ml पानी लिया हुआ है इसमें डाल देते हैं और अब इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। देखिए हमें एक रंगीन विलयन प्राप्त हो रहा है। इसके बाद इस प्राप्त रंगीन विलयन को हम इस सिरिंज की सहायता से 10 ml इस सिरिंज में हम इसे ले रहे हैं। ये देखिए बच्चों, इस रंगीन विलयन का 10 ml हमने इस सिरिंज में ले लिया है। अब इसे हम अपने दूसरे बीकर जिसमें हमने 90 ml पानी लिया हुआ है इसमें मिक्स कर देते हैं। देखिए हमारा यह विलयन भी रंगीन हो गया है। इसी प्रक्रिया को हम आगे बढ़ाते हैं और पुनः इस रंगीन विलयन से 10 ml विलयन सिरिंज में लेते हैं। देखिए ये रंगीन विलयन पुनः 10 ml और अगले बीकर में जिसमें 90 ml पानी है हमने इसे मिक्स कर दिया। पोटेशियम परमैंगनेट का असर हम यहाँ भी देख पा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और फिर से 10 ml विलयन हमने सिरिंज में लिया और अगले बीकर में इसे मिला रहे हैं। अच्छी तरह मिक्स किया। आप देखेंगे कि हल्का रंगीन विलयन हमें प्राप्त हुआ है। एक बार और इसी प्रक्रिया को दोहराते हैं और इस रंगीन विलयन को हम सिरिंज में 10 ml लेकर अगले बीकर में जिसमें 90 ml पानी है मिक्स कर रहे हैं और इसकी मात्रा पुनः कितनी हो गई? 100 ml। हल्का रंगीन विलयन हमें पुनः प्राप्त हुआ है। इसे देखने के लिए हमें एक सफ़ेद कागज़ और सादे पानी की आवश्यकता होगी, जिसके माध्यम से हम स्पष्ट रूप से इसके कलर को देख पाएंगे।
कहते हैं।
कि किस तरह से के एम एन ओ फोर का विलयन तैयार किया गया और कैसे के एम एन ओ फोर का एक गाढ़ा बैंगनी रंग जो है वह कैसे धीरे-धीरे एक हल्के रंग में भी परिवर्तित हुआ। लेकिन फिर भी यदि हम शुद्ध जल और के एम एन ओ फोर युक्त जल में भिन्नता करना चाहें तो बिल्कुल हम उसको भिन्न-भिन्न रूप में देख सकते हैं, क्योंकि निश्चित रूप से यदि हम हल्के रंग का भी के एम एन ओ फोर का विलयन देखते हैं तो वह शुद्ध जल से बिल्कुल अलग होगा और उसमें ये सिद्ध होता है कि के एम एन ओ फोर का छोटा से छोटा जो कण है वह भी अंत तक है, क्योंकि उसी वजह से उस जल का रंग जो है वो हल्का बैंगनी रंग का दिखाई देता है या हल्का गुलाबी रंग का दिखाई देता है। तो इस क्रियाकलाप के माध्यम से हमने ये जाना कि पदार्थ में कई सूक्ष्म कण होते हैं जिन्हें हम अणु या परमाणु कहते हैं। तो ये जो परमाणु होता है वास्तव में यह किसी भी पदार्थ का सबसे आधारभूत कण होता है, यानी सबसे छोटा कण भी हम इसे कह सकते हैं। तो परमाणु से ही फिर अणु बनता है, क्योंकि पदार्थ जब बना है तो पदार्थ में परमाणु भी है और अणु भी है, और परमाणुओं के संयोग से ही अणु का निर्माण होता है। तो परमाणु की जो कहानी है या परमाणु की जो अवधारणा है ये कई वर्षों से चली आ रही है, बहुत पहले से ये देखी जा रही है। तो अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में परमाणु की जो कहानी है वह कितनी पुरानी है, कितनी नई है, कब से इसकी अवधारणा का प्रारंभ हुआ और कब से यह परमाणु जो है वो आज के परमाणु की एक संरचना के रूप में उभर कर सामने आया है। लगभग 300 वर्ष पूर्व इसकी शुरुआत हुई। एक भारतीय दार्शनिक कणाद, उन्होंने ये कहा कि पदार्थ को यदि विभाजित किया जाए तो यह हमें छोटे-छोटे कण के रूप में विभाजित होते हुए दिखाई देंगे। यानी एक स्थिति ऐसी आएगी कि धीरे-धीरे हम देखते हैं कि एक सीमा तक ये कण जो है वो विभाजित होगा, उसके बाद यदि हम इसे फिर से विभाजित करना चाहेंगे तो ये विभाजित नहीं हो सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि पदार्थ को एक निश्चित सीमा तक ही विभाजित कर सकते हैं, उसके बाद वो अविभाज्य हो जाता है। तो कणाद दार्शनिक ने ये कहा कि जो पदार्थ होते हैं उसमें छोटे-छोटे कण होते हैं और ये अविभाज्य होते हैं। और इसके बाद ल्यूसिपस और उनके जो एक विद्यार्थी है डेमोक्रिटस, ये ग्रीक दर्शन शास्त्री रहे ल्यूसिपस, और उनके विद्यार्थी जो है डेमोक्रिटस, उन्होंने सोचना प्रारंभ किया कि यदि किसी पदार्थ को छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए जाएं तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि उसको और ज़्यादा छोटा टुकड़ा नहीं किया जा सकता या उस पदार्थ को और छोटे टुकड़े में विभाजित नहीं किया जा सकता। तो डेमोक्रिटस ने इस तरह के जो छोटे-छोटे टुकड़े या किसी पदार्थ को छोटा करते गए करते गए तो जो सूक्ष्म कण प्राप्त हुआ उसको उन्होंने एटमॉस कहा, जिसे हम और ज़्यादा तोड़ नहीं सकते हैं। तो ये जो शब्द है एटमॉस, इसको सबसे पहले डेमोक्रिटस ने दिया, जिसका अर्थ होता है जिसे तोड़ा न जा सके। साथ ही यह भी कहा कि पूरी दुनिया जो है वो इसी तरह के कणों से मिलकर बनी होती है। तो यहीं से शुरुआत हुई परमाणु की, एटम, परमाणु जिसे हम एटम कहते हैं, और एटम शब्द जो है वो एटमॉस से उत्पन्न हुआ है। डेमोक्रिटस जो ल्यूसिपस के विद्यार्थी रहे, उनके पास ऐसा कोई आधार नहीं था कि उसको सिद्ध कर सके कि वास्तव में ये एटमॉस जो है इसे और ज़्यादा विभाजित नहीं किया जा सकता। केवल वो चिंतन मनन के द्वारा ही इसे बता पा रहे थे। लेकिन वास्तव में विज्ञान ये चाहता है हर जगह प्रयोग हो, क्रमबद्ध ज्ञान हो और उसमें लगातार चिंतन हो, प्रयोग के माध्यम से उसे जांचा जा सके, अलग-अलग प्रयोगों द्वारा उसे विश्लेषित किया जा सके, तर्क दिया जा सके, एक निश्चित आधार मिले, तभी हम किसी चीज़ को वैज्ञानिक दृष्टि से सही मानते हैं। तो बात यहीं पर ख़त्म हो गई। तो यह परमाणुवाद जो है वो बहुत अधिक इसको स्थान नहीं मिल पाया। इसके बाद ईसा से लगभग 306 वर्ष पहले एथेंस के एपिक्यूरस ने अपनी किताब में लिखा कि हमारे आसपास की जितनी भी चीज़ें होती हैं वे परमाणुओं से मिलकर बनी होती हैं। ल्यूकेसियस ने भी एक पुस्तक लिखी जिसे चीज़ों की प्रकृति, उसमें उन्होंने एक कविता लिखी जिसमें परमाणु संबंधी बात भी कही। तो आज के समय में जब हम देखते हैं कि रासायनिक अभिक्रियाओं में जो पदार्थ है उसका द्रव्यमान जो है वो संरक्षित रहता है। हमने द्रव्यमान संरक्षण का नियम पढ़ा कि किसी भी पदार्थ की उत्पत्ति नहीं हो सकती, ना ही उसको नष्ट किया जा सकता है। पूरे अभिक्रिया के दौरान उसका जो द्रव्यमान है वो संरक्षित रहता है। इसके बाद वर्ष 1799 में प्राउस्ट नामक जो वैज्ञानिक है उन्होंने स्थिर अनुपात का नियम दिया। इस नियम के अनुसार प्रत्येक जो रासायनिक यौगिक होता है वो वास्तव में तत्वों के एक निश्चित मात्रा से संयोग करने से ही बना होता है, यानी दो या दो से अधिक तत्व एक निश्चित अनुपात में जब संयोग करते हैं तभी यौगिकों का निर्माण होता है। तो रासायनिक यौगिकों को यदि हम भार की दृष्टि से देखें तो भार की दृष्टि से ये हमेशा एक निश्चित अनुपात में ही होते हैं। इसके बाद ब्रिटेन के एक वैज्ञानिक एवं अध्यापक जॉन डाल्टन ने बाद में परमाणु का सिद्धांत दिया कि परमाणु कैसे आ, किसे हम परमाणु कहते हैं, या परमाणु को और विभाजित किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, या अलग-अलग पदार्थ के परमाणु कैसे अलग होते हैं, इन सब विषयों पर उन्होंने काफ़ी गहन अध्ययन किया, प्रयोग किया और इसके माध्यम से उन्होंने अपना एक सिद्धांत दिया जिसे डाल्टन का सिद्धांत कहते हैं। और इस सिद्धांत के कई सारे बिंदु हैं। सबसे पहला जो बिंदु है वो ये कहता है डाल्टन का कि सभी पदार्थ परमाणुओं से बने होते हैं। जैसा कि हमने पाठ के प्रारंभ में ही देखा कि हर एक जो पदार्थ होता है वह परमाणुओं से बना होता है। परमाणु जो है वो अविभाज्य होते हैं, जिसे हम ये मान सकते हैं कि परमाणु जो है बहुत ही सूक्ष्मतम कण होता है, जो रासायनिक अभिक्रिया में न तो बनते हैं और न ही इनका विनाश होता है। तो ये अविभाज्य एवं सूक्ष्म कण होते हैं। इसके बाद तीसरा जो बिंदु इन्होंने दिया कि किसी भी एक तत्व के जितने भी परमाणु होंगे, मान लीजिए हम बात करते हैं कार्बन की, या हम बात करते हैं नाइट्रोजन तत्व की, या हम बात करते हैं ऑक्सीजन तत्व की, तो एक ही तत्व के जितने भी परमाणु होंगे वे सभी परमाणु रासायनिक गुण में या द्रव्यमान में एक समान होते हैं। अर्थात कार्बन के अंदर जितने भी परमाणु होंगे वो एक समान होंगे, नाइट्रोजन के जितने भी परमाणु होंगे नाइट्रोजन तत्व के अंदर वो सभी गुणों में और द्रव्यमान में एक समान होते हैं। अब बात करते हैं यदि हम अलग-अलग तत्वों की बात करें, अलग-अलग परमाणुओं की बात करें, जैसे अगर हम अलग-अलग तत्व लेते हैं तो कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, तो ये एक दूसरे से भिन्न-भिन्न होंगे। यदि हम कार्बन तत्व के परमाणुओं के गुणों की तुलना करें नाइट्रोजन के तत्व के परमाणुओं से तो बिल्कुल अलग-अलग होंगे। बिल्कुल हम ये डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये कार्बन का परमाणु है, ये नाइट्रोजन का परमाणु है, या यह कार्बन तत्व है और यह नाइट्रोजन तत्व है, क्योंकि कार्बन तत्व में जितने भी परमाणु होंगे वो सभी कार्बन के होंगे, नाइट्रोजन तत्व में जितने भी परमाणु होंगे वे सभी नाइट्रोजन के ही होते हैं। इसके बाद जो अगला बिंदु इन्होंने दिया कि अलग-अलग तत्वों के जो परमाणु हैं वे परस्पर छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग करते हैं और यौगिक बनाते हैं। जैसे यदि हम बात करते हैं जल की, तो जल एक यौगिक है, इसमें हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग है। तो चूंकि इसमें दोनों अलग-अलग तत्व हैं और इनका परस्पर एक छोटा पूर्ण संख्यात्मक मान है, पूर्णांक मान है, और इन्हीं के एक निश्चित अनुपात से यौगिकों का निर्माण हुआ है। इसी प्रकार एक अगला बिंदु इन्होंने दिया कि किसी भी यौगिक के परमाणुओं की जो सापेक्ष संख्या होती है एवं उसके जो प्रकार होते हैं वे हमेशा निश्चित होते हैं।
तो डाल्टन का जो गुणित अनुपात का नियम है, उसके अनुसार यदि हम बात करें कि तीन ग्राम कार्बन है, तीन ग्राम कार्बन चार ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया करता है और बनता है कार्बन मोनोऑक्साइड। यहीं पर यदि हम कार्बन को स्थिर रखें, यानी कार्बन का द्रव्यमान तीन ग्राम ही लें और ऑक्सीजन के द्रव्यमान को चार से बढ़ा दे, दो गुना कर दे, आठ ग्राम ले लें, तो जो यौगिक बनेगा उसे हम कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन की निश्चित मात्रा है जो ऑक्सीजन के चार ग्राम और ऑक्सीजन के आठ ग्राम से संयोग करके कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। तो डाल्टन ने तत्वों के संयोग को विभिन्न अनुपातों में देखा तो ये पाया कि इनमें एक सरल गुणित अनुपात होता है। तो ये जो सरल गुणित अनुपात होता है, इसमें देखते हैं कि हर बार जो परमाणु है वह अविभाज्य होता है। तो हम यहाँ पर डाल्टन का ही जो गुणित अनुपात का नियम है उसे नियम के रूप में कैसे लिख सकते हैं, इसे समझेंगे कि जब भी दो तत्व संयोग करते हैं, यानी जैसे हमने देखा कि कार्बन और ऑक्सीजन संयोग कर रहे हैं, तो जब भी दो तत्व संयोग करते हैं और संयोग करके दो या दो से अधिक यौगिक बनाते हैं, एक तत्व के साथ दूसरे तत्व के संयुक्त होने वाले द्रव्यमान छोटे पूर्णांक अनुपात में होते हैं। यानी यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन और ऑक्सीजन अलग-अलग मात्रा में जैसे क्रिया करते हैं तो निश्चित अनुपात पाया जाएगा। जैसे यदि हम कार्बन ऑक्सीजन के साथ संयुक्त होकर कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड देख रहे हैं तो ऑक्सीजन का द्रव्यमान चार ग्राम है और कार्बन डाइऑक्साइड की स्थिति में ऑक्सीजन का जो द्रव्यमान है वो आठ ग्राम है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि एक निश्चित अनुपात है जो कि चार अनुपात आठ या एक अनुपात दो है। तो ये एक निश्चित गुणक है, यानी एक सरल अनुपात में ये पाया जाता है। तो यहाँ पर जो डाल्टन का, यहाँ पर डाल्टन के गुणित अनुपात के नियम को हमने समझा कि किस तरह से परमाणु जो है जब वो ये संयोग भी कर रहा है, संयोग करके यौगिक बनाता है, तो इनके तत्वों के बीच भी एक निश्चित सरल अनुपात देखने को मिलता है। तो क्या सचमुच परमाणु अविभाज्य है? इस बात को समझने के लिए भी लगातार खोज होते गए। तो पदार्थ की प्रकृति को समझने के लिए लगातार समय-समय पर कई प्रयास किए जा रहे हैं और उसी प्रयास का एक भाग था परमाणुवाद। चूँकि डाल्टन का जो परमाणु सिद्धांत है, उन्होंने उसके द्वारा परमाणु के सिद्धांत को या परमाणुवाद को एक नई दिशा मिली, तो यहीं से फिर और अधिक जो भी प्रयोग है उनकी शुरुआत भी हुई। तो एक तरफ जो हम देख रहे थे कि परमाणु को लेकर अलग-अलग अनुमान लगाया जा रहा था, वहीं दूसरी तरफ हमने ये भी जाना कि गैसों की चालकता पर भी विभिन्न प्रयोग किए जा रहे थे। भौतिक शास्त्री जे जे थॉम्सन एवं एक जर्मन वैज्ञानिक गोल्डस्टीन, इनका भी महत्वपूर्ण योगदान परमाणु की खोज के दौरान रही, यानी परमाणु संरचना को समझने में इनका भी बहुत अधिक योगदान रहा। तो निश्चित रूप से अब तक जो भी हमने पढ़ा, तो आप ये समझ गए होंगे कि इस पूरे अध्याय में हम परमाणु संरचना के बारे में पढ़ेंगे। तो ये तो ये इतिहास पढ़ा हमने, अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि परमाणु की जो संरचना होती है, वास्तव में यह परमाणु इतना ही छोटा होता है या फिर इस परमाणु के अंदर और भी कण होते हैं। इसकी खोज फिर लगातार दूसरे वैज्ञानिकों ने की। तो यहाँ पर हम और भी नए-नए खोजों के बारे में जानेंगे। तो परमाणु संरचना के और अधिक यदि हम विस्तार में समझने का प्रयास करेंगे तो कुछ प्रयोगों को भी हमें जानना पड़ेगा। तो सबसे पहले एक प्रयोग वैज्ञानिक द्वारा किया गया कि यदि कम दाब पर एक गैस से भरी हुई नली ली गई और उसमें उच्च विभवांतर पर विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। तो जब इसमें उच्च विभवांतर पर विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो ये देखा गया कि कैथोड से जो चमकीली किरणें हैं वो निकलती हैं और ये जो कैथोड से निकलने वाली चमकीली किरणें हैं इन्हें गोल्डस्टीन ने कैथोड किरण नाम दिया।
एक कैथोड किरण नली टेलीविज़न की नली जैसी संरचना है। यह एक कांच की नली होती है, जिसमें से लगभग सारी हवा निकाल दी जाती है। इसके दो धात्विक प्लेटों को जब उच्च विभवांतर वाले विद्युत स्रोतों से जोड़ दिया जाता है, तब ऋणावेशित प्लेट जो कैथोड कहलाती है, जिसमें से अदृश्य किरणें निकलती हैं, ये कैथोड किरणें धनावेशित प्लेट जो एनोड कहलाती है की ओर जाती हैं। और जब ये एनोड के छिद्र से होकर कैथोड किरण नली के अंतिम छोर तक चलते हैं, जहाँ से किरणें जब विशेष रूप से आच्छादित सतह से टकराती हैं तो प्रबल स्फुरदीप्त अथवा तीव्र प्रकाश उत्पन्न करती हैं। जब कैथोड किरण नली के क्षैतिज विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है तो कैथोड किरणें धनावेश युक्त प्लेट की ओर आकर्षित होती हैं। अतः एक कैथोड किरण आवश्यक रूप से आवेशित होती है एवं इसके ऋणावेशित कणों को इलेक्ट्रॉन के नाम से जाना जाता है। चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव। एक गतिमान आवेशित पिंड एक सूक्ष्म चुंबक की तरह व्यवहार करता है एवं इस चुंबकीय क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन विचलन प्रदर्शित करते हैं।
बाद में शूस्टर नामक एक वैज्ञानिक है, उन्होंने ये देखा कि ये जो कैथोड किरण चूँकि कैथोड से निकल रहा है तो इसके मार्ग में दो धात्विक प्लेटें लगा दिया गया, दो धात्विक प्लेटें लगाया। इन धात्विक प्लेटों को कैथोड एवं एनोड नाम दिया गया। उन दोनों के बीच विभवांतर उत्पन्न किया गया। तो कैथोड किरणें इन प्लेटों के बीच से जब गुजरती हैं तो वो धनात्मक प्लेट की तरफ यानी कि एनोड की ओर मुड़ जाती हैं। तो जब ये कैथोड किरणें एनोड की तरफ मुड़ रही हैं तो निश्चित रूप से यहाँ पर इसके आवेश को लेकर बात हुई कि ये क्यों एनोड की तरफ मुड़ती है। तो इनके मुड़ने का कारण यही है कि चूंकि कैथोड जो किरणें होती हैं वह ऋण आवेशित कणों से बनी होती है, तो जब ये कैथोड किरणें ऋणावेशित कणों से बनी है, इसी वजह से यह एनोड प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं। तो यहाँ पर कैथोड से जो विभिन्न किरणें निकल रही हैं उनमें भी बहुत सारे कण हैं और जितने भी कण हैं वो सभी ऋणावेशित हैं और इसी कारण से कैथोड किरणें धीरे-धीरे निकलकर एनोड की तरफ चली जा रही हैं। तो जे जे थॉम्सन जो वैज्ञानिक है उन्होंने इन कणों को, ऋणावेशित जो कण थे इनको कैथोड किरणें कहा और ये भी माना कि इन कैथोड किरणों में ऋणावेशित कण होते हैं। तो कैथोड चाहे किसी भी पदार्थ का बना हो, उससे निकलने वाली जो कण होते हैं उनकी प्रकृति जो है वो हमेशा एक जैसी होती है। तो यहाँ पर जो ये ऋणावेशित कण इन्होंने देखा, इन कणों को इन्होंने नाम दिया इलेक्ट्रॉन। इस पर ऋणावेश होता है। तो इलेक्ट्रॉन जो है वो प्रत्येक तत्व के परमाणु का एक अपरमाणु कण है। यानी हमने अभी तक पढ़ा था कि परमाणु अविभाज्य है, लेकिन जे जे थॉम्सन के प्रयोग के माध्यम से हमने ये जाना कि कैथोड किरणें जो है ऋणावेशित कणों से बनी होती है और इन कणों को ही इन्होंने इलेक्ट्रॉन नाम दिया और इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश है वह ऋणावेश होता है। तो यहीं से जे जे थॉम्सन द्वारा इलेक्ट्रॉन की खोज की गई और इस इलेक्ट्रॉन की खोज के कारण ही 1906 में जे जे थॉम्सन को नोबेल पुरस्कार दिया गया। इसके बाद गोल्डस्टीन और कैनाल किरणों की बारी आती है। एक तरफ कैथोड किरणों की खोज के साथ-साथ इलेक्ट्रॉन की भी खोज हो गई। इसके बाद गोल्डस्टीन ने अपने प्रयोग के माध्यम से ये अवलोकन किया कि जो कैनाल किरणें होती हैं ये धनावेशित कणों से बनी होती हैं और इनकी प्रकृति जो है यह निर्भर करती है कि उस गैस से भरी जो ट्यूब है उसमें कौन सा गैस भरा हुआ है, यानी गैस की प्रकृति पर यह निर्भर करती है। उन्होंने ये देखा कि एनोड का, एनोड किरण का जो आवेश है और जो द्रव्यमान है यह अलग-अलग था। इससे उन्होंने ये भी निष्कर्ष निकाला कि ये जो किरणें होती हैं वो गैसों के आयनीकरण से उत्पन्न हो रही थी। तो कैनाल किरणों की खोज से परमाणु की इस प्रकृति की व्याख्या हुई कि परमाणु जो है वो उदासीन होता है, अर्थात परमाणु में एक और तरह का कण भी होगा, क्योंकि परमाणु में यदि ऋणावेशित कण इलेक्ट्रॉन है तो निश्चित रूप से यहाँ पर धनावेशित कण भी होगा। इसी वजह से यह परमाणु जो है वह उदासीन होता है। तो गोल्डस्टीन के प्रयोग से यह स्पष्ट होता है कि कैनाल किरणें जो है वो धनावेशित किरणों से मिलकर बनी होती हैं और ये जो धनावेशित किरणें होती हैं यह उस ट्यूब में भरे हुए, यानी जो विसर्जन नलिका है उस ट्यूब में भरी हुई जो गैस है उसके नेचर पर डिपेंड करती हैं। तो परमाणु जो है वो उदासीन है क्योंकि उसमें यदि ऋणावेशित कण है तो निश्चित रूप से उसमें धनावेशित कण भी होते ही हैं। इसके बाद थॉम्सन का परमाणु मॉडल आया। इसे प्लम पुडिंग मॉडल भी कहते हैं। जे जे थॉम्सन का प्लम पुडिंग मॉडल दिया गया। इसमें इन्होंने ये कहा कि परमाणु में धनावेश का एक बादल होता है, यानी पूरा जो परमाणु है इसमें धनावेश का एक बड़ा सा मेघ है, एक बादल है, और ऋणावेशित कण जो है इस बादल में छोटे-छोटे कण के रूप में गुथे हुए हैं। जैसे कि तरबूज होता है, अगर हम तरबूज को काटते हैं तो उसके अंदर का जो लाल भाग होता है उसे मान लीजिए कि यह पूरा जो है, जो इसका लाल भाग है, यह लाल भाग जो है वो पूरा इसका बादल हो गया और उसमें जो छोटे-छोटे काले बीज होते हैं ये छोटे-छोटे आवेशित कण हो गए। तो इस परमाणु की जो संरचना है इसकी तुलना जो है वो तरबूज से की गई। तो इसमें तरबूज का जो पूरा लाल हिस्सा है इसे हम धनावेश मान सकते हैं, यानी धनावेश का पूरा बादल है, पूरी जगह पर धनावेश फैला हुआ है। अब इस धनावेश में ये जो काले-काले बीज है ये छोटे-छोटे ऋणावेशित कण हैं जो कि इस पूरे धनावेश में धंसे हुए हैं। तो इस तरह से ये कहा जा सकता है कि परमाणु में ऋणात्मक और धनात्मक आवेश दोनों ही पाया जाता है और दोनों ही समान मात्रा में पाया जाएगा। इसी वजह से जो परमाणु है वह उदासीन होता है, क्योंकि परमाणु यदि उदासीन है तो निश्चित रूप से उसमें जितने धन कण होंगे उतने ही ऋण कण होने चाहिए। इसके बाद परमाणुवाद जो है, परमाणुवाद 1908 से 1913 के बीच लगातार परमाणुवाद से संबंध अलग-अलग व्याख्याओं के लिए नए-नए प्रयोग किए गए।
थॉमसन द्वारा प्रतिपादित परमाणु संरचना के अनुसार परमाणु की संरचना एक क्रिसमस पुडिंग की तरह होती है। इस मॉडल में ऋणावेशित कण धनावेशित गोले में उसी प्रकार व्यवस्थित होते हैं जिस प्रकार पुडिंग में प्लम। इसे थॉमसन के परमाणु का प्लम पुडिंग मॉडल कहा जाता है। क्या आप किसी ऐसे फल को जानते हैं जिसकी तुलना थॉमसन के परमाणु मॉडल से की जा सकती है? हाँ, इसकी तुलना एक तरबूज से की जा सकती है। तरबूज के खाने योग्य भाग की तुलना धनावेशित गोले से की जा सकती है, जिसमें ऋणावेशित कण तरबूज के बीज की तरह बिखरे हुए होते हैं। थॉमसन ने प्रतिपादित किया कि एक परमाणु के गोले में धनावेशित द्रव्य होता है जिसमें ऋणावेशित कण होते हैं। परिमाण की दृष्टि से धनावेशित एवं ऋणावेशित कण बराबर होते हैं, अतः परमाणु कुल मिलाकर वैद्युत उदासीन होता है।
इन प्रयोगों में ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रयोग रदरफोर्ड का जो प्रकीर्णन प्रयोग है, यह सामने आया। और इस रदरफोर्ड के प्रकीर्णन प्रयोग के माध्यम से ही निश्चित रूप से परमाणु की एक जो व्याख्या है उसका प्रारंभ हुआ कि वास्तव में परमाणु के अंदर कौन-कौन से और परमाणु कण हैं, वास्तव में परमाणु के अंदर और भी कण हैं या नहीं है, इन सब चीज़ों की व्याख्या यहाँ पर हो पाई। तो ई रदरफोर्ड एक वैज्ञानिक और उनके जो विद्यार्थी हैं गीगर, मार्सडेन, इन्होंने परमाणु को समझने के लिए एक प्रयोग किया। तो इस पूरे प्रयोग को समझने के लिए हम तीन भाग कर लेते हैं। एक हम इसके प्रयोग को समझेंगे, दूसरा हम देखेंगे कि इस प्रयोग से कौन-कौन से अवलोकन किए गए और इन अवलोकनों से वास्तव में इन, इन्होंने कौन-कौन से निष्कर्ष निकाले। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो ई रदरफोर्ड है, इन्होंने जो प्रयोग किया, इसमें इन्होंने जो सोने की पतली महीन परत होती है वो लिया और उस सोने की पतली पत्थर या परत जो है उस पत्थर पर इन्होंने अल्फा कणों की बौछार कराई। ये जो अल्फा कण है इसकी बौछार जब इस सोने की पत्र पर, स्वर्ण पत्र पर कराई गई तो अलग-अलग अवलोकन भी किया, क्योंकि इस अवलोकन से ही पता चलता है कि वास्तव में परमाणु के अंदर कोई और भाग है या नहीं है। तो जब सोने के पत्र पर लगातार अल्फा कणों की बौछार कराई गई तो अलग-अलग अवलोकन प्राप्त हुए। तो यहाँ पर इन्होंने जो ये अल्फा कण प्रयोग किया,
परमाणु के नाभिक की खोज। सर्वप्रथम एक रेडियोएक्टिव तत्व से निकले धनावेशित कणों की किरणों को एक स्फुरदीप्त पर्दे पर भेजने पर स्फुरदीप्त पर्दे में चमक उत्पन्न हुई, जहाँ इस किरण के मार्ग पर अत्यंत पतला स्वर्ण पत्र रखा गया। इस पत्र से टकराकर कुछ कण किनारों की तरफ़ विचलित हुए। कभी-कभी कुछ कण सीधे पीछे की ओर वापस विचलित हो गए, परंतु अधिकांश कण स्वर्ण पत्र के आर पार हो गए। इसके आधार पर वैज्ञानिकों ने निष्कर्ष निकाला कि परमाणु का अधिकांश भाग खाली होता है, परंतु चूँकि कुछ कण विचलित हो गए, अतः निश्चित रूप से परमाणु के केंद्र में धनावेशित भाग उपस्थित है, जिसे उन्होंने नाभिक का नाम दिया।
इस अल्फा कण की तुलना हीलियम परमाणु से की गई, क्योंकि यदि हम अल्फा कहते हैं तो हीलियम दो और चार, यानी हीलियम का परमाणु क्रमांक दो और इसका भार जो है वो चार। तो इस तरह से यह एक धन भाग है। यहाँ पर हम अल्फा कण को ये मान सकते हैं कि ये धनावेशित कण होता है, क्योंकि इसकी तुलना हीलियम से की गई, तो ये धनावेशित होते हैं। अब जब हमने ये देखा कि एक स्वर्ण पत्र है और उसमें लगातार अल्फा कणों की बौछार कराई गई, तो अवलोकन में तीन बातें इन्होंने देखा।
बहुत सारे जो अल्फा कण हैं वो इस स्वर्ण पत्र को भेद कर आगे की ओर निकल गए। दूसरा देखा कि कुछ जो अल्फा कण हैं वह केंद्र तक आए और यहाँ से विक्षेपित हो गए और बहुत थोड़े से जो अल्फा कण हैं ये जिस मार्ग से गए उसी मार्ग में लौटकर वापस आ गए। तो इनका जो तीन अवलोकन था, तीनों अवलोकन में इन्होंने अलग-अलग बातें देखी कि बहुत सारे अल्फा कण जो हैं इसको भेद कर आगे निकल गए, कुछ अल्फा कण जो हैं वो केंद्र तक आए और विक्षेपित हो गए और थोड़े से जो अल्फा कण हैं वो वापस अपने मार्ग में लौट आए। तो इसका इन्होंने निष्कर्ष क्या निकाला? बहुत सारे जो अल्फा कण हैं वह परमाणु को भेद कर आगे की ओर निकल गए। इसका अर्थ ये हुआ कि परमाणु का ज़्यादातर भाग जो है वो खोखला ही होता है। इसी वजह से ज़्यादातर जो अल्फा कण हैं वो इसे भेद कर आगे की ओर निकल गए। फिर इन्होंने देखा कि कुछ कण जो है वो विक्षेपित हो गए केंद्र तक आकर। तो इसका अर्थ ये हुआ कि परमाणु में जो केंद्र है इसमें धनावेशित भाग यहाँ पर होता है, केंद्र में धनावेशित भाग होता है। इसी वजह से जो ये अल्फा कण आ रहा है, चूँकि अल्फा कण भी धनावेशित होता है, तो जैसे ही यह केंद्र तक आया यहाँ से ये विक्षेपित हो गया, तो यानी धन धन के बीच में प्रतिकर्षण हुआ और ये यहाँ से विक्षेपित हो गया। यानी यहाँ से इस चीज़ की शुरुआत हुई कि जो परमाणु है उसमें जो धनावेशित भाग है वो बहुत छोटे से जगह पर स्थित है। इसके बाद इन्होंने ये अवलोकन किया कि जो लगभग बीस हजार कणों में से जो एक कण है वो सोने के अत्यंत महीन पत्र से टकराकर वापस उसी दिशा में लौट आती है। यानी आप सोच सकते हैं कि बीस हजार कण यदि जा रहे हैं तो उसमें से एक या दो कण जो है वो वापस उसी मार्ग में लौट आती है। इसका कारण ये है कि पूरे परमाणु की तुलना में जो नाभिक है इसका आकार बहुत ही छोटा होता है। यानी पूरे परमाणु से यदि हम उसके नाभिक की तुलना करें तो वो अत्यंत ही सूक्ष्म होता है। तो ये कह सकते हैं, इसका हम ये भी तात्पर्य निकाल सकते हैं कि जो द्रव्यमान वाला भाग होता है वह काफ़ी संकुचित होता है, यानी कि छोटा होता है। अर्थात परमाणु का द्रव्यमान वाला भाग परमाणु के बहुत ही कम आयतन में सीमित होता है। रदरफोर्ड ने ये सुझाव दिया कि धनावेश वाला जो भाग है परमाणु का, उसका जो द्रव्यमान है वो बहुत ही छोटे से आयतन में फैला हुआ है और इस छोटे से भाग में यहाँ पर ये धनावेशित पार्ट है और इस धनावेशित पार्ट के चारों तरफ अलग-अलग कक्षाएं हैं और इन कक्षाओं में लगातार इलेक्ट्रॉन जो है वो चक्कर लगाते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो अलग-अलग चक्कर लगा रहे हैं, यानी बीच का जो केंद्र वाला भाग है वो बहुत ही सीमित है जिसमें कि धनावेश है, शेष जो भाग है वो इलेक्ट्रॉन का भाग होता है। फिर बाद में रदरफोर्ड ने प्रयोग के माध्यम से पूरा जो परमाणु का नाभिकीय मॉडल दिया, लेकिन ये बताने में असफल रहे कि वास्तव में जो परमाणु में इलेक्ट्रॉन है वो किस तरह से वितरित होता है। इन्होंने ये बताया कि परमाणु के नाभिक का जो भाग होता है वो धनावेशित होता है और इस परमाणु के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन्स है ये चारों तरफ फैले हुए हैं, लेकिन वास्तव में इलेक्ट्रॉन कैसे फैले हैं, किस तरह से इनका वितरण है, यह ये बताने में असफल रहे। अब हम ये जानेंगे कि रदरफोर्ड जो वैज्ञानिक हैं वास्तव में इनका कार्य किस तरह का था या इनका कार्य क्षेत्र कौन सा था। तो नाभिकीय रसायन के जनक के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। इनका जो समय है वो है 1871 से 1937 तक का, और इन्होंने इस पूरे समय में जो भी प्रयोग किए इससे एक निश्चित रूप से विज्ञान के क्षेत्र में बहुत सारी क्रांतियाँ आई। और चूँकि परमाणु के बारे में इन्होंने बताया और हर एक पदार्थ जो इस प्रकृति में है उसका जो आधारभूत कण है वही परमाणु होता है, जिसे जानने का प्रयास लगातार वैज्ञानिक कर ही रहे थे, चाहे वो दार्शनिक हो, चाहे वैज्ञानिक हो, चाहे वो अध्यापक हो, हर किसी ने परमाणु के बारे में जानने का प्रयास किया। लेकिन एक सफल प्रयास की शुरुआत जो है वो यहीं से शुरू हुई, इनके माध्यम से ही शुरू हुई। और इन्होंने सबसे पहले नाभिक के बारे में बताया और इसकी खोज के लिए ही इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया 1908 में। तो अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग जो कि इन्होंने स्वर्ण पत्र पर अल्फा कणों की बौछार कराकर बताया था, तो यहाँ पर जो ये इन्होंने स्वर्ण पत्र लिया था वह बहुत ही पतला था, लगभग 100 नैनोमीटर पतला जो इन्होंने स्वर्ण पत्र लिया और इसमें लगातार तेज जो है वो अल्फा कणों की बौछार कराई। और इससे ये निष्कर्ष भी निकाला कि जो ये नाभिक है, यानी किसी परमाणु का जो सबसे छोटा पार्ट होता है, यानी नाभिक के अंदर जो धनावेशित भाग है वो उसका नाभिक है, जो बहुत छोटे से द्रव्यमान को लिए हुए है, बहुत छोटे से आयतन में वो है। तो इसमें परमाणु की त्रिज्या से लगभग ये 10 के घात 5 गुना छोटा है। इस वजह से ही हमने ये देखा था कि 20,000 कणों में से एक या दो कण ही अपने मार्ग में वापस लौट रहे हैं, क्योंकि पूरे परमाणु की तुलना में नाभिक का जो आकार है वो बहुत ही छोटा होता है। तो यहीं से नाभिकीय रसायन की भी शुरुआत हुई, तो इन्हें एक तरह से नाभिकीय रसायन का जनक भी कहा जाता है।
हमने ये देखा कि रदरफोर्ड के द्वारा परमाणु की खोज हुई और उसमें उन्होंने नाभिक की खोज की, इलेक्ट्रॉन है इसके बारे में बताया, लेकिन वास्तव में इन इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस तरह से होता है इसे बोर बरी दो वैज्ञानिकों ने किया और बोर बरी योजना के रूप में यह प्रचलित भी हुआ कि एक परमाणु है, उस परमाणु के बीच में नाभिक है और इस परमाणु के नाभिक के चारों ओर अलग-अलग कक्षाएँ हैं। इन कक्षाओं का नाम अलग-अलग दिया, हर एक कक्षा की अलग-अलग ऊर्जा स्तर होती है, के, एल, एम, एन, यानी हम पहले कक्षा की बात करते हैं।
इलेक्ट्रॉन्स को नाभिक के चारों ओर विभिन्न कक्षाओं में प्रदर्शित किया जाता है। औसतन इन कक्षाओं की त्रिज्या कक्षा की संख्या के बढ़ने के साथ बढ़ती है। नाभिक के सबसे समीप की कक्षा सबसे कम ऊर्जा स्तर को प्रदर्शित करती है। हर कक्षा को दर्शाने के लिए हम एक सर्कल बनाते हैं। हर इलेक्ट्रॉन को प्रदर्शित करने के लिए डॉट या क्रॉस चिन्ह का उपयोग किया जाता है। एक परमाणु में हर इलेक्ट्रॉन एक विशेष कक्षा में होता है। इलेक्ट्रॉन की व्यवस्था सबसे समीप की कक्षा से आरंभ होती है। जब हम इलेक्ट्रॉन की संरचना को दर्शाते हैं, तब प्रत्येक कक्ष बारी-बारी से बोर बरी योजना के अनुसार वितरित होते हैं।
तो के है, फिर एल, एम, एन, इस तरह से क्रमशः हम आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। तो जैसे जैसे अलग-अलग कक्षाएँ नाभिक से दूर होती गई तो वैसे वैसे यहाँ देख रहे हैं कि इसका नाम जो है के, एल, एम, एन, इस तरह से ये बढ़ता जाता है। तो नाभिक के जो सबसे पास वाली कक्षा होती है इसे हम कोश या कक्ष भी कहते हैं, जिसे के कहा गया। इसके बाद जो दूसरी कक्षा है उसे एल कहा गया। इसी के बाद अगली जो कक्षा है उसे एम, एन, ये सब नाम दिया गया। तो वास्तव में इलेक्ट्रॉनों का वितरण समझाने के लिए बोर बरी वैज्ञानिक ने योजना बनाई। तो इनका वितरण कैसे होता है इसे समझने के लिए हम अलग-अलग बिंदुओं पर बात करेंगे। सबसे पहले इन्होंने ये कहा कि किसी भी कक्षा में अधिकतम जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, यानी हम जब पहली कक्षा की बात करें तो उसमें अधिकतम कितना इलेक्ट्रॉन होगा, जब हम दूसरी कक्षा की बात करें तो उसमें अधिकतम कितना इलेक्ट्रॉन होगा। तो इन्होंने इसके लिए एक सूत्र दिया टू एन स्क्वायर। ये जो एन है ये कक्षा की संख्या है। यदि हम एन बराबर एक लेते हैं, यानी हम पहली कक्षा की बात करते हैं, तो two into one square is equal to two, यानी यदि हम इलेक्ट्रॉनों के वितरण में पहली कक्षा में इस सूत्र में मान रखेंगे टू एन स्क्वायर में एन इक्वल टू वन करके, तो मान आता है टू। इसका अर्थ ये हुआ कि जो पहली कक्षा है, यानी नाभिक के बाद जो पहली कक्षा है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी दो।
यदि हम टू एन स्क्वायर में ही एन बराबर दो करें तो टू इंटू टू का स्क्वायर होगा, यानी फोर इंटू टू यानी एट इलेक्ट्रॉन्स। जब हम दूसरी कक्षा की बात करते हैं तो इसमें आठ इलेक्ट्रॉन होंगे। यदि हम यहीं तीसरी कक्षा की बात करें यानी एन इक्वल टू तीन करें तो टू एन स्क्वायर होगा, यानी टू इंटू थ्री का स्क्वायर, तो यहाँ पर हो जाएगा टू इंटू थ्री स्क्वायर, तो नाइन इंटू टू यानी एटीन इलेक्ट्रॉन, यानी तीसरा जो कोश होगा इसमें 18 इलेक्ट्रॉन अधिकतम पाए जाते हैं। इससे कम हो सकता है लेकिन इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, यानी प्रत्येक कक्षा में इलेक्ट्रॉन का जो वितरण है वो एक निश्चित संख्या में ही होगा, इससे कम हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। अगला जो एक नया शब्द इन्होंने यहाँ पर दिया, इसे संयोजी कोश कहते हैं। संयोजी कोश वास्तव में क्या है? तो किसी भी परमाणु का जो सबसे बाह्यतम कोश होगा इसे कहते हैं संयोजी कोश या वैलेंस सेल। तो ये जो संयोजी कोश होता है इसमें कितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, जब हम इलेक्ट्रॉनों का वितरण करेंगे तो हम बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे कि जो सबसे बाहरी कक्षा होती है उस बाहरी कक्षा को कहा जाता है संयोजी कोश, और इस संयोजी कोश में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन्हें कहा जाता है संयोजी इलेक्ट्रॉन्स। तो ये जो बाहरी कोश है और बाहरी कोश में यदि एक इलेक्ट्रॉन है तो इसे हम कहेंगे कि इसके संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या एक है। यदि बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो है तो हम ये कहेंगे कि इसमें संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉन की संख्या दो है, यानी संयोजी इलेक्ट्रॉन जो है वो दो है। दूसरा इन्होंने ये कहा कि सबसे बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या होती है यह आठ हो सकती है। अपवाद के रूप में जो के कक्ष है वो जब बाह्यतम कक्ष यदि है तो तब भी इसमें दो इलेक्ट्रॉन ही होते हैं। तो यदि हम बात करें कि जो अधिकतम संख्या में इलेक्ट्रॉन्स है यदि बाहरी कक्षा में, तो यह इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या आठ हो सकती है। तीसरा जो इन्होंने अपने योजना में बिंदु दिया उसके अनुसार किसी भी परमाणु की जो कक्षा होती है, इस परमाणु की कक्षा में इलेक्ट्रॉन तब तक स्थान नहीं लेता है जब तक कि उससे पहली वाली भीतरी कक्षा जो है वो पूरी तरह से नहीं भर जाती है। जब ये पूरी तरह से भर जाती है इसके बाद ये स्पष्ट होता है कि जो कक्षाएं हैं वो क्रमानुसार भरती हैं। तो अंतिम कक्षा से पहले कक्ष में कक्ष की जो क्षमता है वो आठ से अधिक होने पर भी यदि उसमें नौ, नौवां इलेक्ट्रॉन जोड़ना है तो इसके लिए ये शर्त है कि इसके जो बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन हो, तभी जो बाहर से अंदर वाला जो कोश है उसमें नौ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। यानी बाहर वाले कोश में दो पहले भरेंगे और दो भरने पर ही फिर हम यहाँ पर नौवां इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। तो अंतिम से पहले वाली जो कक्षा है उस कक्षा की क्षमता आठ से अधिक भी यदि है तो भी ये निश्चित करना है कि बाह्यतम जो कक्षा है उसमें दो इलेक्ट्रॉन जब तक नहीं भर जाए तब तक जो अंदर वाला कोश है उसे हम आठ से ज़्यादा नहीं भर सकते, भले ही उसकी क्षमता आठ से ज़्यादा है।